प्रेग्नेंट होते हुए भी pregnancy test negative कब आता है, ये सवाल अक्सर महिलाओं के दिमाग में आता है और खास तौर पर वो महिलाएं जो जल्दी से जल्दी pregnancy कंसीव करना चाहती हैं और Period के मिस होते ही उन्हें ये जानने की इच्छा होने लग जाती है कि वो प्रेग्नेंट तो नहीं है। तो आज की इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि प्रेग्नेंट होते हुए भी pregnancy test negative कब तक आ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की इस video को। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि pregnancy test kit काम कैसे करती है। तो मार्केट में मिलने वाली pregnancy test kit पर आपने एचसीजी लिखा हुआ देखा होगा। तो ये किट आपके यूरिन में मौजूद एचसीजी के लेवल को चेक करती है और उससे बताती है कि आपने pregnancy कंसीव की है या फिर नहीं। और ये एचसीजी हार्मोन pregnancy कंसीव करने के बाद ही बनता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे ही आपने रिलेशन बनाया और महिला का एग मेल के स्पर्म से मिलकर फर्टाइल हुआ तो तुरंत ही एचसीजी का लेवल इतना हो जाए कि pregnancy test kit इसे डिटेक्ट कर सके। तो सवाल आता है कि कितने दिन में एचसीजी का लेवल इतना हो जाता है कि pregnancy test kit detect करके बता दे कि आप प्रेग्नेंट हैं या फिर नहीं। इस सवाल के जवाब के लिए आपको अपनी Period Cycle को समझना पड़ेगा। तो pregnancy की शुरुआती पांच दिन में ब्लीडिंग होती है, जिसे शेडिंग भी बोला जाता है। इसके बाद आता है फॉलिक्यूलर फेज, जिसमें महिला की ओवरी में अंडों के अंदर फॉलिकल्स बनते हैं और उनमें से किसी एक फॉलिकल में एक अंडा डेवलप होता है। साथ के साथ सर्विक्स की वॉल, जिसको कि एंडोमेट्रियम बोला जाता है, वो भी मोटी होने लग जाती है, ताकि अगर आप pregnancy कंसीव करें तो बेबी को सपोर्ट मिल सके। और इस फेज में लगभग सात से नौ दिन तक का टाइम लग जाता है। इसके बाद आता है ओव्यूलेशन फेज, जिसमें ओवरी से अंडा निकलकर फैलोपियन ट्यूब में आता है और अगर इस दौरान मेल का स्पर्म इस एग को फर्टाइल कर दे तो ये फर्टिलाइज एग फैलोपियन ट्यूब से निकल करके एंडोमेट्रियम की लाइनिंग में चिपकता है, जिसको कि इम्प्लांटेशन बोलते हैं, जिसमें और सात दिन निकल जाते हैं। तो इन शॉर्ट अगर आपकी Period Cycle अट्ठाईस दिन की है तो लगभग इक्कीस दिन बाद आपके शरीर में एचसीजी हार्मोन बनना शुरू हो जाता है और ये बहुत ही तेजी से बनता है। लेकिन अगर आपने रिलेशन नहीं बनाया होता है तो आपकी एंडोमेट्रियम की लाइनिंग और एग दोनों ही खराब हो चुके होते हैं, जो कि शेड होकर Period का रूप ले लेते हैं और आगे आपको Period आ जाते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि Period से लगभग सात दिन पहले आपको रियलिटी में pregnancy कंसीव होती है और इसके बाद एचसीजी हार्मोन तेजी से बनेगा, लेकिन pregnancy test kit detect कर सके इतना लेवल होने में लगभग आठ से दस दिन लग जाते हैं। तो Period मिस होने के अगले तीन दिन तक भी अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं तो हो सकता है कि pregnancy होते हुए भी pregnancy test kit में एक ही लाइन आए।
या फिर एक हल्की और एक डार्क लाइन आई, क्योंकि एचसीजी का लेवल अभी उतना नहीं होता है कि pregnancy test kit detect कर पाए। तो ये तो बात हुई कि pregnancy test negative कब तक आ सकता है, लेकिन कुछ गलतियां महिलाओं के द्वारा भी हो जाती हैं, जिसकी वजह से pregnancy होते हुए भी pregnancy test negative आ जाता है, जबकि वो टेस्ट भी पीरियड में होने के पांच से सात दिन बाद करती है। तो इसके सबसे कॉमन कारण होते हैं pregnancy test kit को कंटेमिनेट कर देना। अगर आप pregnancy test kit के सैंपल वाले एरिया को छू लेती हैं तो कई बार वो कंटेमिनेट हो जाता है, जिसकी वजह से pregnancy test negative आ जाता है। या फिर आप एक्सपायर pregnancy test kit का इस्तेमाल कर लेती हैं तो भी pregnancy test negative आता है, क्योंकि कई बार महिलाएं pregnancy test kit मंगवाती हैं फिर वो रख देती हैं, या फिर फार्मेसी में भी किट रखे रखे खराब हो जाती है तो भी निगेटिव आ सकता है। वैसे और क्या-क्या कारण हो सकते हैं, इसके ऊपर मैंने पहले ही एक video बनाई है जिसका लिंक ऊपर I card में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो अगर आप चाहें तो उसे भी देख सकती हैं और इस video के एंड में भी उसका लिंक मैं डाल दूंगी, तो एक बार आप उसे भी जरूर देख लें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेग्नेंट होते हुए भी pregnancy test negative कब तक आ सकता है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। video पसंद आई है तो video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेट कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। चलिए मिलूंगी आपसे अगले video में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।